अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे एक कप गेहूं के आटे से बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी, टेस्टी एंड हेल्दी नाश्ता। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हुए बनाना स्टार्ट करते हैं। एक कप गेहूं का आटा लिया है, एक चौथाई टीस्पून नमक, वन टीस्पून कुकिंग ऑयल, कोई सा भी ऑयल ले सकती हैं। मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करिएगा क्योंकि उसकी स्मेल काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक अच्छा सा डो बना के तैयार करेंगे। मैंने नॉर्मल पानी का इस्तेमाल किया है। तो इस तरीके से हम डो बना के तैयार करेंगे। डो को ना ही ज़्यादा हार्ड बनाना है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट बनाना है, मीडियम डो बना के तैयार कर लेना है। तो दोस्तों, डो को मैंने रेडी कर लिया है। अब इसे हम रखेंगे एक साइड पे। अगले प्रोसेस की तरफ चलते हैं। बहुत ही कम टाइम में ये रेसिपी बनके तैयार होती है। उसके लिए मैंने लिया है एक आलू, मीडियम साइज़ आलू है। फैमिली ज़्यादा बड़ी हो तो आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। आलू का छिलका निकाल लिया है, अच्छे से वॉश कर लिया है और बारीक वाले ग्रेटर से लंबाई में ग्रेट करेंगे ताकि इसके लच्छे अच्छे से निकले और देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगें। तो आलू को अच्छे से ग्रेट कर लेना है। आलू में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में स्टार्च पाए जाते हैं, इसलिए हमें तीन से चार पानी अच्छे से वॉश कर लेना है ताकि इसके स्टार्च जो है निकल जाए। तो ये देखें, मैंने इसे निकाल लिया है। अच्छे से वॉश करने के बाद एक साइड पे रख दिया है। गैस पे एक पैन रख दिया है, टू टीस्पून के करीब ऑयल डाल दिया है। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। हाफ टी स्पून सौंफ, एक चौथाई टीस्पून ज़ीरा, दोनों का कॉम्बिनेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आपने कभी ट्राई नहीं किया है तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तीन से चार कलियां लहसुन की, एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक बारीक चॉप कर लिया था, उसे डाल दिया है। तीन से चार सेकंड के लिए भूनेंगे जब तक कि लहसुन अदरक का कच्चा टेस्ट ख़त्म नहीं हो जाता। तो लहसुन अदरक अच्छे से भून गया है। अब इसके अंदर एक मीडियम साइज़ प्याज बारीक चॉप की हुई ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। प्याज को ज़्यादा कुक नहीं करना है, हल्का पिंक रखना है। इसे भी हमें पाँच से सात सेकंड के लिए अच्छे से कुक कर लेना है। बहुत ही जल्दी कुक हो जाती है। तो इसका कलर चेंज हो चुका है। अब इसके अंदर ऐड कर देंगे ग्रेट किए हुए आलू। तो आलू को अच्छे से मैंने ड्राई कर लिया था, यानी पानी को निकाल लिया था, चिपचिपा ना रहे, जिससे कि रेसिपी काफ़ी अच्छी बनेगी और आलू जो है खिले खिले रहेंगे। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद ऐड करेंगे तीन से चार बारीक चॉप की हुई हरी मिर्च, एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च, हाफ टी स्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, वन टीस्पून चाट मसाला, एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला। बच्चों के लिए बना रही हैं तो हरी मिर्च को स्किप कर सकती हैं। एक चौथाई टीस्पून नमक, एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं।
तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। एक से डेढ़ मिनट के लिए कुक कर लेना है ताकि आलू अच्छे से कुक हो जाए। बहुत ही मज़े की रेसिपी बनती है, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बनके तैयार होते हैं। ये सभी इंग्रेडिएंट्स हर किचन में पाए जाते हैं, हर घर में पाए जाते हैं। तो इस तरीके से इसे मैंने अच्छे से कुक कर लिया है। अब इसके अंदर ऐड करेंगे आधा कप हरा धनिया। अच्छे से वॉश कर लिया था, पानी को ड्राई कर लिया था, उसके बाद मैंने ऐड किया है और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। दो से तीन सेकंड के लिए कुक करेंगे ताकि सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएँ और सभी चीज़ों का फ्लेवर आपस में अच्छा सा आ जाए। तो गैस का फ्लेम ऑफ़ करेंगे, रख देंगे ठंडा होने के लिए। डो भी इधर सेट है। तो एक और प्रोसेस कर लेते हैं, इसके दो पेड़े कट करके एक साइड पे रख देते हैं। पाँच से छः टीस्पून के करीब मैदा लिया है। अगर आपके पास मैदा नहीं है तो आप गेहूँ के आटे का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। Half teaspoon chilli flakes, one teaspoon हरा धनिया, वन टीस्पून सफ़ेद तिल। अगर सफ़ेद तिल नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। एक चौथाई टीस्पून नमक, एक चौथाई टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर। थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे और एक अच्छा सा घोल बना के तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से अच्छे से घोलना है, इसको ज़्यादा पतला नहीं रखना है। तो ये देखें इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी परफेक्ट है, इसे रख देते हैं एक साइड पे। थोड़ा सा आटा डस्ट करेंगे और जो पेड़ा मैंने कट किया हुआ था उसकी एक अच्छी सी बड़ी सी रोटी बना के तैयार कर लेंगे। रोटी को ना ही ज़्यादा मोटा बनाना है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला बनाना है, तो थोड़ा सा पतला ही रखना है। मैं अभी दिखाऊंगी आपको कितना रखना है इसकी थिकनेस। तो इसे हम किनारे के साइड को कट कर लेंगे ताकि एक चौकोर सा शेप मिल जाए। तो इस तरीके से मैंने इसे कट कर लिया है। इसके किनारे के पार्ट को एक साइड पे रख दिया और फिर से पेड़ा बना के दूसरी रोटी बना के तैयार कर लें। तो अभी जो मैंने ये स्टफिंग को तैयार किया था अच्छे से ठंडी हो चुकी थी, वो स्पून की हेल्प से हम इसे रख देंगे और अच्छे से फैला देंगे। बहुत ही अलग और यूनिक रेसिपी है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बहुत ही चटपटी सी बनके तैयार होती है दोस्तों। इसे एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो इसलिए हम इसे उठाएंगे तो आप देख रहे हैं अच्छी सी पतली सी रोटी मैंने बना के तैयार किया है। इसकी थिकनेस देखें, ऐसे ही बनाना है आपको। अब इसे फिंगर के हेल्प से टैप टैप कर देंगे ताकि आपस में जुड़ जाएं, खुले नहीं।
नाइफ़ की हेल्प से कट करेंगे। किनारे का साइड का जो हिस्सा है उसे हम फिंगर की हेल्प से प्रेस कर देंगे ताकि आपस में जुड़ जाए। तो ये बहुत ही अलग और मज़ेदार रेसिपी है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो फिर दोबारा से हम इसी तरीके से बनाएँगे। ये देखिए, बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। एक बार में बहुत सारे नाश्ते आप बना के तैयार कर सकते हैं। फिंगर की हेल्प से हम इसे प्रेस कर देंगे। तो ये देखिए, आपस में अच्छे से जुड़ जा रहे हैं। बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ता बना हुआ है। अगर आप चाहें बच्चों के लंच बॉक्स में या पति के लंच बॉक्स में सुबह के नाश्ते पे या शाम की छोटी मोटी भूख पे भी इसे बना के सर्व कर सकते हैं। तो बाकी नाश्ते को मैंने बना के तैयार कर लिया है। बहुत ही कम टाइम में बहुत ही ज़्यादा नाश्ता बन के तैयार हो जाता है। तो बाकी नाश्ते को बना लिया, अब इसे रख देते हैं एक साइड पे, अगले प्रोसेस की तरफ चलते हैं। गैस पे पैन में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था, ज़्यादा ऑयल नहीं डाला है, छः से सात टीस्पून के करीब डाला है। जो मैंने घोल तैयार किया था उसके अंदर नाश्ते को डालेंगे और डीप करके फोक की हेल्प से निकाल लेंगे और पैन में डालेंगे, वन बाय वन करके ऐसे ही डालते जाएंगे। और जब तक कि एक रेसिपी नहीं हो जाते तब तक के लिए हमें इसे पलटना बिल्कुल भी नहीं है। एक साइड हमें एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लेना है। तो बहुत ही मज़े का नाश्ता है। अगर आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकती हैं। तो एक तरफ से अच्छे से कुक हो चुके हैं, अब हम इसे पलट देंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी है। एक बार इस नाश्ते को बना लेंगे तो आप बार-बार बनाना चाहेंगे। तो वन बाय वन करके हम दूसरी साइड भी कुक कर लेंगे। इसे मीडियम फ्लेम पे करेंगे ताकि ये नाश्ता काफ़ी क्रिस्पी बने और लॉन्ग टाइम के लिए क्रिस्पी बना रहे। इस नाश्ते को अगर आप चाहें बनाकर एयर टाइट कंटेनर में रखकर फ्रीज कर सकती हैं, फ्रिज में स्टोर कर लें, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। दस से बारह रोज़ के लिए आप इसे स्टोर कर सकते हैं। एक बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा, आलू ज़्यादा ड्राई नहीं होना चाहिए और धनिया की पत्ती ज़्यादा ड्राई यानी आपको हल्का सुखाकर ही इस्तेमाल करना है पंखे की हवा में, जिससे कि एक ख़राब नहीं होंगे। आपका जब भी, भी मन हो तो आप निकालें और इसे फ्राई करें और इंजॉय करें। तो ये देखें दोस्तों, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता बनके तैयार हुआ है। एक बात याद दिला दूँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ आप तक पहुँचे सबसे पहले। फैमिली फ्रेंड में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और लाइक कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो लीजिए दोस्तों, बहुत ही मज़ेदार का एक रेसिपी सा नाश्ता बनके तैयार हुआ है। अब इसे हम निकाल लेते हैं सर्विंग प्लेट में।
आई होप आप सबको वीडियो बहुत पसंद आ रही होगी। अगर पसंद आ रही होगी तो अपना एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा और एक अच्छा सा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये देखें दोस्तों, क्रिस्पी सा नाश्ता कुक हो चुका है। बाकी भी हम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। मैं अपने उन प्यारे प्यारे दोस्तों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जिन लोगों ने अभी तक अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखा है और अभी तक मेरे साथ जुड़े हैं। प्लीज़ ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए ताकि मैं आप सबके लिए अच्छी से अच्छी वीडियो बनाती रहूँ और आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँ ताकि आप भी आसानी से बनाएं और इन्जॉय करें। तो ये देखिए दोस्तों, काफ़ी देर हो चुकी है, कितना ज़्यादा क्रिस्पी नाश्ता अभी तक है। तो इस नाश्ते को ज़रूर बनाएं। अंदर की स्टफिंग देखें, काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। पूरी तरह से ये फूला हुआ नाश्ता क्रिस्पी सा बन के तैयार हुआ है। आप चाहे ग्रीन चटनी, टोमेटो सॉस के साथ सर्व करें। आई होप आप सबको वीडियो बहुत पसंद आ रही होगी। अगर पसंद आ रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मैं मिलूँगी इंशाअल्लाह ऐसे ही आसान वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।